सभी साथियों को नमस्कार। एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiksha Samachar में हार्दिक स्वागत। साथियों, आज हम लोग इस वीडियो में फार्मासिस्ट भर्ती 2023, जिसके आवेदन की अंतिम तिथि 4 जून 2023 है, उसमें कुल पद दो हज़ार आठ सौ उनसाठ है। इसमें इस विज्ञप्ति के बारे में फुली चर्चा करेंगे कि इसमें क्या योग्यता चाहिए, आपका चयन किस प्रकार से होगा और आवेदन आप किस प्रकार से करेंगे, सारी डिटेल्स हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो बिना किसी भूमिका के सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथियों, ये भर्ती क्यों निकली है? क्योंकि ये भर्ती सेम 2022 में भी निकली थी, विज्ञप्ति संख्या इतना इतना दिनांक सोलह ग्यारह दो हज़ार बाईस को। इसको किसी कारणवश गवर्नमेंट ने निरस्त कर दिया था और दोबारा नई सिरे से इसको भर्ती को निकाला गया है, जिसको नाम दिया गया है फार्मासिस्ट भर्ती 2023। ये विज्ञप्ति 5 मई 2023 को जारी हुई है। इसमें कुल पद है वो दो हज़ार आठ सौ उनसाठ है, आप देख पा रहे हैं। और ये दिया गया है फार्मासिस्ट टीएसपी क्षेत्र, नॉन टीएसपी क्षेत्र वगैरह, इनमें आरक्षण का जो भी है डिटेल्स वो दिया गया है, कितने पद रहेंगे वगैरह वगैरह। इसमें बैकलॉग भी 93 पद हैं। इस विज्ञप्ति में मुख्य मुख्य जो बातें हैं उनको मैंने हाईलाइट किया हुआ है, हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले आते हैं इनकी शैक्षणिक योग्यता के बारे में। तो डिप्लोमा इन फार्मेसी आपके डी फार्मा या बी फार्मा किया हुआ होना चाहिए। दोनों में से कोई भी एक कोर्स यदि आपने कर रखा है और उसका पंजीयन आपने register as pharmacist in Rajasthan pharmacy council के अंदर आपका रजिस्ट्रेशन किया हुआ होना जरूरी है। आप दे अधिमान्य योग्यता हम देवनागरी लिपि में हिंदी भाषा का ज्ञान, राजस्थान की संस्कृति, ये अमूमन सभी को है ही। तो आपने डी फार्मा या बी फार्मा कर रखा है और उसका रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो आप इसके लिए योग्य हैं। इसमें आपको पे मैट्रिक लेवल एल टेन के अनुसार पेमेंट दिया जाएगा, यानी थर्ड ग्रेड जो भी व्यक्ति होते हैं उनके अनुसार आपको पेमेंट मिलने वाला है। दो वर्ष का प्रोबेशन भी होगा। आयु सीमा क्या रहेगी? इसमें आयु की गणना 1 जनवरी 2024 को आधार मान करके की जाएगी। इसमें न्यूनतम आयु 18 वर्ष है और अधिकतम 40 वर्ष है। अधिकतम आयु में आरक्षित वर्ग के अनुसार छूट भी दी गई है। देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे S C, S T, O B C, अन्य पिछड़ा वर्ग आवेदन पुरुष को 5 वर्ष की छूट है, महिला सामान्य वर्ग को भी 5 वर्ष की छूट है, महिला जो S C, S T, O B C और एस बी सी वर्ग की उनको 10 वर्ष की छूट है, विधवा और विच्छेद विवाह उनको अधिकतम आयु में पूरी तरह से छूट है, कोई बाध्यता नहीं है। उसके अनुरूप और देखें तो हम लोग जो भी संविदा पे कार्यरत है उनके भी 10 वर्ष अनुसार पात्र किसी भी अवधि की सीमा तक जो उनका कार्य के अनुभव है उसकी अवधि जितने साल भी हो रही है, 5 वर्ष या कितनी भी हो सकती है, प्रदान तक की जाएगी शिथिलता उसको। उसके बाद हम लोग देखें चयन की प्रक्रिया क्या रहेगी। आवेदकों का चयन नियमों में यथा निर्दिष्ट न्यूनतम योग्यता, न्यूनतम योग्यता क्या थी? ट्वेल्थ पास। इसमें न्यूनतम योग्यता ट्वेल्थ पास और वो आपका जो डिप्लोमा है डी फार्मा या बी फार्मा वो होना चाहिए। निर्धारित व्यावसायिक परीक्षा, व्यावसायिक परीक्षा डी फार्मा हो गया, बी फार्मा हो गया और शैक्षणिक योग्यता ट्वेल्थ हो गई। प्राप्तांकों के औसत का सत्तर परसेंटेज एवं अनुभव आधारित बोनस, पिछली भर्ती इस अनुभव वाले का लफड़ा होने की वजह से निरस्त की गई थी। अधिकतम 30% यदि दे हो जोड़कर वरीयता के आधार पर किया जाएगा। किसी प्रकार की कोई एग्ज़ाम का इसमें आयोजन नहीं होना है। ये देखिए आप पूरा कुछ उसमें दिया गया है, आवेदन जितने भी आएंगे उनकी मेरिट लिस्ट बनाएगी, डेढ़ गुना लोगों का है वो डाटा जारी किया जाएगा, फिर उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे वगैरह वगैरह। दस्तावेजों का सत्यापन, प्रमाण पत्रों आदि दस्तावेजों की मूल प्रति प्रस्तुत करनी होगी। जो भी डॉक्यूमेंट्स आप आवेदन फॉर्म भरते समय अपलोड करेंगे, इसमें एक मोटी बात यह है कि इसमें जितने भी आप डिटेल्स लिखेंगे उसमें सारे आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो ऑनलाइन पीडीएफ बना के अपलोड करने होंगे। टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट आपको दोनों तरफ से स्कैन करके अपलोड करनी है। जो भी डॉक्यूमेंट्स दो तरफ से प्रिंटेड हो उसको दोनों तरफ से स्कैन करके आपको अपलोड करना है। और ये जो भी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करेंगे उन्हीं की मूल प्रति है वो आपको काउंसलिंग के समय वहाँ चेकअप करवानी होगी। ऑनलाइन आवेदन अपलोड किए गए दस्तावेजों के अतिरिक्त कोई भी दस्तावेज किसी भी माध्यम से स्वीकार नहीं किया जा सकेगा, यानी कोई भी डॉक्यूमेंट आप बाद में देना चाहें तो वो नहीं दे पाएंगे। अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आवेदकों को कार्मिक का विभाग की परिपत्र क्रमांक इतना इतने के दिनांक सत्रह दस बाईस के अनुसार निर्धारित प्रमाण पत्र एवं शपथ पत्र प्रस्तुत करने की अनुमति होगी। यानी कोई भी व्यक्ति है तो उसको जाति का प्रमाण पत्र आवेदन की अंतिम तिथि से पूर्व बना लिया होना जरूरी है। यदि आपने पूर्व में नहीं बनाया है तो आपको अंतिम तिथि जो चार जून है उससे पहले पहले बनाना होगा और वो ही अपलोड करना होगा। उसके बाद यदि आप बनाते हैं तो आपको उसका आरक्षण का लाभ दे नहीं होगा। अब देखिए ऑनलाइन आवेदन की अवधि क्या रहेगी। दिनांक 5 मई 2023 को अपराह्न चार बजे से दिनांक 4 जून 2023 मध्य रात्रि बारह बजे तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। उसके बाद लिंक है वो निष्क्रिय हो जाएगा। ऑनलाइन आवेदन में त्रुटि व संशोधन संशोधन का अवसर देते हुए ऑनलाइन आवेदन अवधि समाप्त होने के पश्चात पृथक विज्ञप्ति जारी करते हुए आपको आवेदन में जो भी संशोधन होगा उसका अवसर दिया जाएगा। दो सौ रुपये की शुल्क देकर के आप उसमें संशोधन कर पाएंगे यदि कोई त्रुटि रह जाती है तो। आवेदन में इन्होंने दिशा निर्देश दे रखे हैं आपको क्या क्या सावधानी रखनी है। तो इसमें मोटा मोटी यही है कि आवेदन करते समय आप जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करें वो सही स्कैन करके करें, बाकी कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। आप एक मोबाइल नंबर से एक ही आवेदन फॉर्म भर पाएंगे। देखिए आवेदन एक मोबाइल नंबर से केवल एक आवेदन फॉर्म ही भर सकेंगे। यदि आप दूसरा फॉर्म भरना चाह रहे हैं, आधार, या एक बात मैं और कह दूं, आपको आधार के बेस पे ही आवेदन फॉर्म भरा जाना है, इसलिए आपके आधार कार्ड को एक बार अपडेट करवा लें। यदि आपकी टेंथ की मार्कशीट के अनुसार नहीं है तो उसको आप अपडेट करवा लें। और आधार में ओटीपी आना कंपलसरी है, बिना ओटीपी डाटा फेच नहीं होगा और आवेदन फॉर्म आप नहीं भरवाएंगे। यदि आपके आधार कार्ड में ओटीपी के लिए मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आप उसको रजिस्टर्ड करवा लें। और यदि किसी प्रकार की डिटेल में टेंथ की मार्कशीट और आधार कार्ड की डिटेल में कोई डिफरेंस है तो उसको भी अपडेट करवा लें।
उसके बाद हम लोग देखें इनको फ़ोटो आपको किस प्रकार से अपलोड करना है, जेपीजी होना चाहिए, साइज़ क्या होना चाहिए, सिग्नेचर किस तरह के हो वगैरह वगैरह सारा कुछ इन्होंने दे रखा है इसमें। हम लोग आवेदन फॉर्म भरने की प्रोसेस का एक अलग से वीडियो बना करके अपलोड किया है, आप उसको देख लें और आवेदन फॉर्म में आपको किस प्रकार से सावधानी रखनी है वो आप देख पाएंगे उसमें। आवेदन शुल्क देखें तो जो भी जनरल कैटेगरी के हैं उनको पाँच सौ रुपये लगेंगे, जो भी राजस्थान के ओबीसी, एसबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी उनके साढ़े तीन सौ रुपये लगने वाले हैं। विधवा परित्यक्ता महिला विशेष योग्यजन एससी एसटी की जो भी अभ्यर्थी हैं उनके ढाई सौ रुपये लगेंगे। और जिनकी पारिवारिक आय ढाई लाख रुपए या उससे कम है, चाहे किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, उनके भी ढाई सौ रुपये फीस लगने वाली है, दो सौ पचास रुपये। जिनकी पारिवारिक आय दो पॉइंट पचास लाख से कम है के आवेदकों हेतु भी आवेदन शुल्क दो सौ पचास रुपये रहेगा। अब आगे देखें, विज्ञप्ति दिनांक सोलह ग्यारह बाईस जो पूर्व में निरस्त कर दी गई थी, आवेदन करने वाले आवेदक जिनका आवेदन शुल्क पूर्व विज्ञप्ति अनुसार जमा करवाया जा चुका है, यानी पहले जिन्होंने फॉर्म भरा और फीस दे दिया था उनको दोबारा आवेदन शुल्क जमा करवाने की आवश्यकता नहीं है। किंतु यदि आवेदित वर्ग के अनुसार राशि में कोई अंतर है, यानी पहले आपने जो फीस भरी और अब भर रहे हैं उसमें यदि किसी प्रकार का अंतर है, यदि ज़्यादा है तो आपको राशि जमा करवानी होगी और यदि आप कम हैं तो आपको लौटाई नहीं जाएगी। ठीक है साथियों, अब हम लोग आगे चर्चा करें, इसको चलते हैं। ये जाति प्रमाण पत्र वाला मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि आपको तीन वर्ष पूर्व मैं यहाँ निवेदन करना चाहूँगा, जिन भी भाई के ओबीसी, एसबीसी और ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र एक साल से ज़्यादा पुराना है वो नया बनवा लें, ठीक रहेगा। क्योंकि यदि आपके पुराना है तो आप उसमें दो साल तक स्टाम्प लगा करके, एक साल तो वो ओरिजिनली चलेगा और दो साल बाद स्टाम्प लगा करके भी आप उसको बढ़ा सकते हैं, लेकिन उस झंझट में पड़ने की बजाय नया बनाने में ही फ़ायदा है। अब ओबीसी सर्टिफिकेट है वो माता पिता की आय के आधार पर ही बनेगा। जो विवाहित महिलाएं हैं उसको भी अपने माता पिता की आय के आधार पर ही सर्टिफिकेट बनवाना है, अपने पति या अपने पिता के संयुक्त नाम से नहीं बनवाना है, वो आपका मान्य नहीं होगा। विवाहित महिला, अविवाहित महिला, पुरुष सभी को अपने माता या पिता की आय के आधार पर ही आय प्रमाण पत्र, सॉरी ये ओबीसी, एसबीसी जो भी आपका ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र है वो जारी करवाना है और तीन साल से ज़्यादा पुराना नहीं हो, ये मोटा मोटी बात है इसमें। अब अनुभव प्रमाण पत्र की हम लोग बात करें तो अनुभव प्रमाण पत्र के आधार पे आप लोगों को है वो बोनस मिलने वाला है। तो बोनस के लिए आपको क्या करना है, आवेदन की अंतिम दिनांक तक समस्त शैक्षणिक व्यावसायिक योग्यता, रजिस्ट्रेशन तथा समस्त प्रमाण पत्र दस्तावेजों आदि का नियमानुसार जारी होना आवश्यक है। आवेदन की अंतिम तिथि से बाद यदि आपका कोई प्रमाण पत्र जारी हुआ है वो मान्य नहीं होगा। आपको आवेदन की अंतिम तिथि चार जून दो हज़ार तेईस से पहले अपने सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करने होंगे। अनुभव प्रमाण पत्र ऑनलाइन आवेदन भरे जाने की प्रारंभ तिथि प्रारंभ तिथि है अपनी पाँच पाँच दो हज़ार तेईस से ठीक पूर्व दिनांक यानी चार मई तक की अनुभव की अवधि की जारी किया हुआ होना चाहिए, जो कि आवेदन के अंतिम दिन के पश्चात जारी नहीं किया गया हो। आवेदन की तिथि है पाँच मई और अंतिम तिथि है चार जून। उसके बीच में उसी अवधि में आपको <clears throat> प्रमाण पत्र जारी करवाना अनुभव वाला, और आपके अनुभव की गणना है वो आवेदन शुरू हो रहा हो रहा है उससे एक दिन पहले यानी चार मई तक आपके कितना अनुभव है उसके आधार पर बनाया जाना है। और ये आपको जिन्होंने पूर्व में जो विज्ञप्ति निकली थी उसके अनुसार बनाया है तो उसकी डेट पुरानी हो गई है। आपको उस आवेदन फॉर्म भरने का जो एक महीने का टाइम है उसके अंदर बनवाना है और पूर्व की तिथि तक बनने वाला है। ठीक है साथियों, ये आप कहाँ से बनवाएंगे? आपने डिस्ट्रिक्ट लेवल सीएमएचओ से बनने वाला है, जिनके पास अनुभव है वो बनवा लें। देखिए ये कोर्ट के निर्णय वगैरह कौन कौन अनुभव के पात्र हैं। संविदा कर्मी, व्यक्तिगत अनुबंध, अस्थायी आधार, UTB, MRHM, placement agency, NGO एक सौ आठ, MMU, MMV, PPP mode के आधार पर कार्यरत संविदा कार्मिकों को की गई सेवा अवधि के आधार पर अनुभव के आधार पर बोनस अंक दिए होंगे। और सत्यापन अधिकारी, आपको सत्यापन भी करवाना होगा, उसको पहले जा, जारी होगा, उसका सत्यापन भी आपके उच्च अधिकारी द्वारा करवाना होगा। निजी अस्पताल में आपने यदि कार्य किया था उसका अनुभव आपके काम नहीं आने वाला है। यदि आपने पृथक पर अनुभव अवधि है, यानी आपने दो चार महीने काम किया, फिर बीच में गैप आ गया, फिर अलग से आपके पास और अनुभव है, तो आप उसका अलग अलग अनुभव प्रमाण पत्र बना करके अपलोड करवाना होगा आप लोगों को। अनुभव प्रमाण पत्र पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं। ये अनुभव प्रमाण पत्र का फॉर्मेट है, आप इसे देखिए पूरा भर करके अपने जिला चिकित्सा अधिकारी से जारी करवाएंगे, उनके आउटवर्ड नंबर लगेंगे, प्रश्न संख्या लगेगी, क्रम संख्या लगेगा। ये अधिकृत अधिकारी आपके सीएमएचओ होंगे, सत्यापन अधिकारी आपके संभाग लेवल के जो भी अधिकारी हैं वो होंगे। इसमें इन्होंने स्पष्ट लिखा है कहाँ से आपको सत्यापन करवाना है और कैसे करवाना है। ठीक है साथियों, इस प्रकार से आप लोग ये फॉर्म पूरा भर सकते हैं। ये था इस विज्ञप्ति के बारे में डिटेल्स में हम लोग समझे कि आपको किस प्रकार से इस विज्ञप्ति के लिए आवेदन करना है। आवेदन फॉर्म भरने की स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जानने के लिए हमारे चैनल पे एक नया वीडियो अपलोड किया गया है, आप उसमें भी जा कर के देख सकते हैं। आवेदन फॉर्म भरते समय आपको किस प्रकार से किन किन स्टेप को फॉलो करते हुए आपको आवेदन फॉर्म भरना है। सभी साथियों को एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।